नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। आज अपरा एकादशी के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें एक चीज़, माँ लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष एकादशी को अपरा एकादशी के नाम से जाना जाता है। जैसे कि इसके नाम से ही प्रतीत है कि यह एकादशी अपार धन संपदा प्रदान करने वाली है। यह अपरा एकादशी आज 26 मई को है, 26 मई गुरुवार को है। दोस्तों, आज कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग और राजयोग का निर्माण होने जा रहा है और इसी कारण से माता लक्ष्मी जी आज काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली हैं। अगर आज अपरा एकादशी के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दे एक चीज़, माँ लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, झाड़ू हर किसी के घर में होता है, लेकिन क्या आपको पता है झाड़ू को सीधे तौर से माता लक्ष्मी से जोड़कर देखा जाता है। झाड़ू को लेकर बहुत सारे शुभ और अशुभ शगुन भी होते हैं। और झाड़ू कैसे रखें, कब खरीदें, कब फेंकें और झाड़ू के नीचे आज अपरा एकादशी के दिन ऐसा क्या दबाकर रख दें रात सोने से पहले कि जीवन की सारी खुशियां इकट्ठी हो जाए और सारी परेशानियां दूर हो जाएं। आइए जानते हैं इसके बारे में, क्योंकि झाड़ू जो है वो माता लक्ष्मी का प्रतीक है और दरिद्रता रूपी परेशानी को घर से बाहर कर निकाल देती है, भगा देती है। झाड़ू से जुड़े हुए बहुत सारे प्रयोग हैं। आज हम आपको एक खास बात बताएंगे जो जीवन की तमाम परेशानियों से आपको मुक्ति दिला सकता है। वैसे झाड़ू का लक्ष्मी जी से झाड़ू को लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है और आर्थिक संपन्नता के लिए कई तरह के हम प्रयोग भी करते हैं, लेकिन कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ें बहुत मायने रखती है। तो आज हम कुछ खास बात बताएंगे झाड़ू को लेकर। अगर छोटे-छोटे चीज़ों को ध्यान में रखें तो कलह कलेश खत्म हो जाएंगे और घर में माता लक्ष्मी जी का वास होगा। अगर हम ज्योतिष की माने तो झाड़ू का महत्व सबसे ज़्यादा है। यह बीमारियों को दूर करने वाली शीतला माता अपने एक हाथ में झाड़ू लिए हुए रहती हैं और इसीलिए झाड़ू का नियमित प्रयोग करने से कुछ समय में ही आपको यानी कुछ खास नियमों का भी आपको ध्यान रखना आवश्यक है। जैसे कि आपको पता है कि आज एकादशी के दिन सूर्यास्त होने के बाद झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, मान्यता है कि लक्ष्मी इससे रूठ जाती हैं और दूसरी तरफ सूर्यास्त होने के बाद झाड़ू तो क्या पोछा भी नहीं लगाना चाहिए। बहुत ज़रूरी हो तो झाड़ू तो लगाएं, पर कूड़ा बाहर ना फेंकें, वरना घर की लक्ष्मी बाहर चली जाती हैं। तो छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। ज्योतिष की माने तो झाड़ू को हमेशा एक ही जगह पर रखने की व्यवस्था करें। अब ये नहीं है कि कहीं पर भी झाड़ू लगाया और इधर उधर रख दिया, एक ही जगह पर रखें, यानी कि इसे उधर उधर ना रखें और कभी भी झाड़ू को लांघे ना, डांके ना और झाड़ू से किसी को मारे ना, झाड़ू को दूर से फेंके ना, वरना घर में जो आपका धन आता है वो आगमन प्रभावित होगा और आर्थिक परेशानियों से भी आपको गुजरना पड़ सकता है।
तो झाड़ू को आप यानी कि जहाँ तहाँ ना रखें। और आज अपरा एकादशी के दिन अगर आपने सपने में झाड़ू देख लिया तो इसका मतलब है कि माता लक्ष्मी जी की कृपा बरसने वाली है। दोस्तों, एकादशी के दिन सपने में झाड़ू देखने का मतलब काफ़ी शुभ माना जाता है। और अगर आपने एकादशी के अलावा किसी दूसरे दिन देखा तो फिर इसे गाय और किसी पौधे को सुना दे तो इसकी नेगेटिविटी दूर हो जाती है, दुष्प्रभाव खत्म हो जाता है। मान लीजिए दोस्तों कि आपके घर में साल छः महीने हो गए हैं और आपके घर में झाड़ू पड़ा हुआ है, पुराना हो गया, आप इसे फेंकना नहीं चाह रहे, लेकिन फेंक दीजिए क्योंकि इसके निगेटिविटी चीज़ें ज़्यादा हो जाती है। ज़्यादा पुराना झाड़ू भी यूज नहीं करना चाहिए और ना ही टूटा फूटा हुआ घर में रखा ना रखना चाहिए। इससे क्या होता है कि जब आप झाड़ू लगाएंगे तब टूट टूट कर झाड़ू गिरेगा तो जीवन के धन की परेशानी को बढ़ा देगा। दोस्तों, नई झाड़ू आपको उपयोग में लानी है एकादशी के दिन। तो आज एकादशी के दिन है, आप नई झाड़ू लेकर आ सकते हैं और आज या फिर आप शनिवार के दिन भी लेकर आ सकते हैं। नई झाड़ू की शुरुआत आप एकादशी के दिन करिए तो घर में खुशियाँ आती है, धन बढ़ता है और चारों दिशाओं में मान सम्मान की प्राप्ति होती है। धन को जिस प्रकार से आप छुपा कर रखते हैं उसी प्रकार से झाड़ू को भी छुपा कर रखने की व्यवस्था करें, ढक कर रखने की व्यवस्था करें। लोगों की नज़रों में ना आए ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए। भूल कर भी खुले आंगन में झाड़ू को आप खुले आसमान के नीचे झाड़ू को ना रखें, वरना जीवन में परेशानी आएगी। क्योंकि जब आप खुले आसमान के नीचे रखेंगे झाड़ू को तो जीवन में कष्ट बढ़ेगा, ऐसा ना करें। झाड़ू को जब भी अपने घर में रखें हमेशा ही ढक कर रखने की व्यवस्था करें। और वैसे तो झाड़ू रखने की जो सही दिशा है वो उत्तर और पश्चिम दिशा होती है, तो आप उसे उसी दिशा में रखने की व्यवस्था करें। झाड़ू को कभी भी किचन में ना रखें। और दूसरी बात, झाड़ू आप लगाते हैं तो कभी-कभी क्या होता है, कई बार बच्चे झूठ इधर उधर कर देते हैं और फिर झाड़ू से समेट देते हैं, तो ऐसा ना करें। पहले पानी वगैरह डालकर फिर आप झाड़ू लगाइए। दोस्तों, खास बात तो है कि आज अपरा एकादशी है और आज कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। अगर आज अपरा एकादशी के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे ये चीज़ें दबा देते हैं तो माता लक्ष्मी कृपा सदैव बरसेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से धन वैभव की प्रदान प्राप्ति होगी, क्योंकि यह अपरा एकादशी अपार धन देने वाली है। तो आज कई सारे शुभ योग बन रहे हैं। दोस्तों, आज रात को सोने से पहले आप झाड़ू के नीचे पाँच छः साबुत लाल मिर्च रख दें, तो इससे आपके घर में जो निगेटिविटी है, गलत एनर्जी है, तंत्र मंत्र की बाधाएं हैं, किसी ने कुछ करा दिया वो वापस चला जाएगा। और अगर नहीं भी किया है तो वापस कभी आपके पास आएगा भी नहीं, यानी कि कोई करा भी नहीं सकता है, कोई प्रभाव ही नहीं पड़ेगा। निगेटिव एनर्जी, नकारात्मक ऊर्जाएं कभी भी प्रवेश नहीं करेंगे। तो पाँच छः सात यानी पाँच छः साबुत लाल मिर्च दबा के रख दे रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि अपार धन की प्राप्ति हो, धन वैभव सुख संपत्ति की वृद्धि हो, तो आज आप अपरा एकादशी के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे दो लौंग दो इलायची चुपके से दबा के रख दें, तो माता लक्ष्मी की कृपा सदैव बरसेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। धन वैभव में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी।
आज रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप एक रुपये का सिक्का लिख दें ए, रख दें, छुपा कर रख दें। एक रुपये का सिक्का छुपा के रखने से माता लक्ष्मी की असीम कृपा बरसेगी, कभी भी धन खत्म नहीं होगा, धन वैभव और सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी। आज रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप पांच हल्दी की गांठ रख दें तो वैवाहिक जीवन और संतान की प्राप्ति होती है। वैवाहिक जीवन सुखमय रहता है, कभी भी आप दोनों के बीच अनबन नहीं रहेगी। और अगर पहले से चल रही है अनबन, दूरियां हैं या फिर मनमुटाव है पति पत्नी के बीच, तो आप आज रात सोने से पहले पाँच छः साबुत हल्दी की गांठ जरूर रख दे रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे। दोस्तों आप कौड़ी रख दें, माता लक्ष्मी कौड़ी बहुत प्रिय है, इसलिए कौड़ी भी रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे जरूर छुपा के रख दें, इससे भी आपके धन में वृद्धि होती है। या फिर आप चाहें तो थोड़ी सी धनिया ले लें, धनिया भी आप यानी कि झाड़ू के नीचे चुपके से दबा के रख दें तो ये माता लक्ष्मी का प्रतीक धनिया भी मानी जाती है, जो बहुत प्रिय है, इसलिए आज रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे धनिया जरूर दबा के रख दें। या फिर चाहें तो आप एक मोर का पंख ले लें। आज अपरा एकादशी के दिन आप एक मोर का पंख ले लें और रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें। फिर देखें कैसे चमत्कार होता है, माता लक्ष्मी कृपा बरसती है। दोस्तों रात सोने से पहले आप चाहें तो थोड़ा सा नमक आप रख दें, नमक, इससे आपके घर में नेगेटिव एनर्जी को ये सोख लेता है और आपके घर से नेगेटिव हमेशा के लिए दूर हो जाती है। रात सोने से पहले आप कुछ रखें या ना रखें, आप इसके नीचे काली मिर्च रख दें तो इससे भी घर में सुख शांति बनी रहती है। तो दोस्तों इनमें इन चीज़ों को दबाने से माता लक्ष्मी कृपा सदैव बरसती है। और दोस्तों कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी, साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।